नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं वो अपना हो जाता है आगरा यूनिवर्सिटी वालों के लिए BA 3rd year का है, इकोनॉमिक्स का सेकंड paper ये रहने वाला है, ठीक है। और इकोनॉमिक्स का जो फर्स्ट paper अपना हो जाता है उसमें क्या रहने वाला है, वो रहने वाला भी एमसीक्यू अपना है ना, क्या रहने वाला है वो एमसीक्यू रहने वाला है। तो उसका क्या करेंगे, नोट्स डाउनलोड करेंगे, है ना, क्या करेंगे भाई, नोट्स डाउनलोड करेंगे और इसे पढ़ेंगे। तो एमसीक्यू क्वेश्चनों का नोट्स की पीडीएफ दे रखी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है उसका, वहां जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। एक भी क्वेश्चन वहां से बाहर नहीं जाने वाला है। और बात करते हैं हम यहां पर जो हो जाता है सेकंड paper जो हो जाता है, इसका भी नोट्स आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, थ्योरी वाइज उसे भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट यहाँ पर दिए जा रहे हैं अपनी बुक में या फिर आपकी कोई भी लिख रखी हो, सीरीज ले रखी है, तो उसमें आप क्या करना है, टिक लगा लेना है। बस उन्हीं क्वेश्चनों की हेडिंग पर ज्यादा फोकस देना है। एक बार थ्योरी पढ़ना है, उसके बाद हेडिंगों को अच्छी प्रकार से पढ़ लेना है, ठीक है। और टिक लगा लीजिएगा, फटाफट पढ़ते हैं। यहाँ रखा है तुम्हारा economic polity of policy of India, ठीक है। तो यहां पर फर्स्ट क्वेश्चन अपना हो जाता है, इसको देख लेते हैं। भारत में बेरोजगारी की समस्या और जो पंचवर्षीय योजना है उसके बारे में ध्यान से देख लेना है। भारत की बेरोजगारी की समस्या क्या है, अब इसकी हेडिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, है ना, बिल्कुल। एक तो हो जाएगी जनसंख्या, है ना, जनसंख्या विस्फोट लिख दीजिएगा, उसके बाद उसके बारे में डिटेल मिल सकते हो, है ना, उसका बहुत सारी हो जाती हैं। तो इस प्रकार से हेडिंग पर ज़्यादा फोकस देना है। बात करते हैं पंचवर्षीय योजना, तो पंचवर्षीय योजना के बारे में भी आपको अच्छी प्रकार से याद करना important question है। बात करते हैं यहाँ पर भारत जनसंख्या, ये नीचे देखा है कोई बात नहीं। भारत जनसंख्या समस्या का समाधान, भारत की जनसंख्या समस्या का समाधान तथा जनसंख्या विस्फोटक के नियंत्रण के बारे में आपको कुछ सुझाव देना है यहाँ पर, ठीक है। और बात करते हैं भारत में जनसंख्या वृद्धि पर रोक रोक लगाने की मार्ग से क्या क्या बाधाएं हैं, इसमें क्या क्या बाधाएं आ रही हैं, इसके बाद डिटेल में लिखे देना है, मगर हेडिंग को नहीं छोड़ना है, ठीक है। हेडिंग नहीं छोड़ना है, हेडिंग लिखकर ही आंसर को देना है, क्योंकि जो कॉपी चेक करते हैं उनको कोई भी मतलब नहीं होता है कि आपने थ्योरी में क्या लिखा है, बस हेडिंग से मतलब होता है आपने हेडिंग अच्छी डाली है या फिर नहीं। अगर हेडिंग मजबूत है तो नंबर मिलेगा, वरना नंबर नहीं मिलने वाला। बात करते हैं आगे, देखा है भारत में गरीबी में लगातार वृद्धि, भारत में गरीबी में लगातार वृद्धि हो रही है। निबंध लिखना है इस पर, कैसे कैसे निबंध लिख सकते हो, आराम से लिख सकते हो ना। थ्योरी एक बार पढ़ना, हेडिंग पर ज्यादा फोकस करना। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां देखो उदारीकरण जो होता है, उदारीकरण निजीकरण, इनमें अंतर भी पूछ सकता है, तथा वैश्वीकरण आपको बताना है, इसके बारे में डिटेल में लिखना है। विश्वव्यापीकरण भी इसे कहते हैं वैश्वीकरण के लिए, तो इनके बारे में डिटेल में लिखना है, व्याख्या करना है इनकी। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां दे रखा है भारत सरकार के, भारत सरकार की नवीन औद्योगिक नीति जो थी उन्नीस सौ इक्यानवे, इसके बारे में डिटेल में आपको लिखना है, ठीक है। हेडिंग महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगी। आगे देखते हैं, यहां रखा है भारत में सार्वजनिक उपक्रमों का विकास, जो सार्वजनिक उपक्रमों का विकास जो हुआ था उसके बारे में बताना है और इसके उपाय और उद्देश्य भी लिखना है साथ में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत में लघु एवं कुटीर उद्योग की प्रमुख समस्याएं कौन कौन सी हैं। अब अंतर भी पूछ सकता है, लघु उद्योग कुटीर उद्योग का अंतर बताइएगा, तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, शॉर्ट वाला। तो यहां पर ध्यान रखना है, इसकी समस्याओं के बारे में अच्छे प्रकार से हेडिंग के साथ लिखना है, ठीक है। और देखिएगा बहुराष्ट्रीय निगमों का अर्थ, बहुराष्ट्रीय निगमों का अर्थ बताना, इनकी विशेषता और कृति नीति के बारे में भी डिटेल में लिख देना है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पर हरित क्रांति का अर्थ बताना है आपको, तत्व, आर्थिक परिणाम और कमियां भी इसकी बताना है, क्या क्या कमियां रही हैं, ठीक है। देखो हेडिंग पर ज्यादा फोकस देना, ठीक है। अगले देखें, यहां देखा है कृषि वित्त का अर्थ, कृषि वित्त का अर्थ क्या होता है, इसके स्रोत कौन कौन से हैं, इनके बारे में डिटेल में लिखना है हेडिंग डालकर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो यहां देखा है नियोजन काल में भारत के कृषि विकास का मूल्यांकन जो हुआ था, किस प्रकार से मूल्यांकन किया जाता है, इसके बारे में डिटेल में आपको समझाना है, ठीक है। और देखते हैं यहाँ पर देखा है स्वर्ण स्वर्ण निर्यात बिंदु, जो स्वर्ण निर्यात बिंदु होते हैं और स्वर्ण आयात बिंदु जो होते हैं ना, इनके बारे में भी आपको डिटेल में यहां पर बताना है। और स्थिर विनिमय दरें क्या होती हैं, इनको आपको समझाना है यहां पर, ठीक है, हेडिंग डालकर। बात करते हैं नेक्स्ट रखा है निर्यात संवर्धन का क्या, निर्यात संवर्धन जो है वो है क्या, इसके बारे में बताना है, परिभाषा लिखनी है इसकी। और आयात निर्यात नीति, जो आयात निर्यात नीति 2002-2007 है, उसके बारे में व्याख्या करना है, ठीक है, हेडिंग डालकर ही करना है, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, देखा है आर्थिक विकास में विदेशी पूंजी का महत्व भी आपको बताना है, ये क्वेश्चन भी देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, फिर देखा है तुम्हारा समष्टि आर्थिक नीति, जो समष्टि आर्थिक नीति है वह क्या है, इसके बारे में समझाना है। और अल्प विकास देशों में आर्थिक नीति के बारे में भी थोड़ा सा एक प्रकार से फोकस डाल देना है, ठीक है। बात करते हैं आगे, जन्म दर तथा मृत्यु दर क्या होती है, इसके बारे में अंतर भी पूछ सकता है और डिटेल भी लिखना है। बात करते हैं परिवार नियोजन क्या होता है, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो इजी है, इसकी हेडिंग डालकर आराम से बता सकती हूँ। बात करते हैं भारत की नई जनसंख्या नीति कौन सी है, इसकी विशेषताएं कौन कौन सी हैं, ये भी आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो मुद्रास्फीति पर नियंत्रण के बारे में आपको बता देना है यहाँ पर। और परिवार नियोजन कार्यक्रम की सफल बनाने हेतु सुझाव आपको देना है कि परिवार नियोजन कार्यक्रम कैसे चलाए जाएं जो कि कुछ एक प्रकार से कह सकते हैं जनसंख्या में रोकथाम हो, है ना। तो इसके बाद डिटेल में आपको बताना है, डिटेल में तो बताना है मगर हेडिंग डालकर बताना है। नेक्स्ट की बात करते हैं संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना, संपूर्ण संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना हो जाती है, उसके बारे में समझाना है। और नई विदेश व्यापार नीति के बारे में भी आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट कह रहा है तुम्हारा पी नोट्स तो होते हैं, पी नोट्स किसे कहते हैं, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। और भारत में विदेशी पूंजी का योगदान भी आपको यहां पर समझाना है हेडिंग डाल डालकर। बात करते हैं हाल में हुए भारतीय रुपए के मूल्यांकन के कारण का परीक्षण आपको बताना है, इसका कैसा कैसा परीक्षण हुआ था, ठीक है। भारत की नवीन विदेशी व्यापार नीतियों के बारे में भी आपको व्याख्या करना है। तो बस इतने ही क्वेश्चन हो जाते हैं जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। सारे के सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहीं से देखने को मिलने वाले हैं। बस इतना ही आपको कवर करना है, तो फटाफट इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है।
बिल्कुल फटाफट भी स्क्रीनशॉट फटाफट लीजिएगा, ठीक है, फटाफट बढ़ाएंगे। हाँ जी, स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा। बिल्कुल, तो यहाँ पर हमारे कंप्लीट ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, पंद्रह सोलह क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, बस इतने ही क्वेश्चन आपको कवर करना है, बाकी कहीं से नहीं पढ़ना है, ठीक है। एक बार थ्योरी सभी की पढ़ लीजिएगा, पूरी की पूरी थ्योरी, ठीक है, एक बार थ्योरी पढ़ लीजिएगा, उसके बाद हेडिंग को क्या करना है, अंडरलाइन कर लेना है, बस उन्हीं को रटना है, ठीक है। एग्जाम में जाना है फिर भी उससे पहले उन्हें एक प्रकार से देखकर ही जाना है, सिर्फ हेडिंग हेडिंगों के लिए, ठीक है। बाकी थ्योरी सिर्फ एक बार पढ़ना है, ठीक है। तो भाई लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को कर देना है सब्सक्राइब। तो फिर फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।